Hello guys, welcome to Mystic Hindi tarot. कैसे हो आप सब लोग? I hope आप सब लोग ठीक हो, अपना ख्याल रख रहे हो और पॉजिटिव सोच रहे हो। सो, जैसे कि आप जानते हो कि मैं <clears throat> वीकेंड रीडिंग करती हूँ, यानी कि next two days Saturday Sunday कैसे रहेंगे, क्या कुछ हो सकता है, आपके पर्सन की एनर्जी कैसी होगी, क्या महसूस करेंगे, क्या कुछ होने वाला है आप दोनों के बीच में, वो हम इस रीडिंग में देखने वाले हैं। ध्यान रखिएगा कि ये जनरल टाइमलेस और कलेक्टिव रीडिंग है। ज़रूरी नहीं है कि हर चीज़ जो मैं बता रही हूँ <clears throat> वो सबके साथ रेजोनेट करे। सो, जितना रेजोनेट होता है उतना रखिए, बाकी just let it go. So ये जो हम रीडिंग कर रहे हैं ये candle wax reading कर रहे हैं। ओके, हम इसमें कार्ड रीडिंग नहीं करने वाले, it's just candle wax reading. और इस रीडिंग में हम नेक्स्ट टू डेज़ की एनर्जी चेक इन करने वाले हैं। सो let's start, देखते हैं कि अगले दो दिन क्या महसूस करेंगे आपके पर्सन, क्या कुछ होने वाला है। Let's start. So let's light the candle. I hope कि आपको दिख रहा है बाउल अच्छे से। Let's light the candle. देखते हैं कि इस वीकेंड पे कैसा जाएगा आपका वीकेंड विद your partner, क्या कुछ उनकी फीलिंग्स होने वाली है। <clears throat> Okay okay, देखिए मुझे लगता है कि अगले दो दिन ना <clears throat> इस पर्सन को कुछ कुछ बिटर मेमोरीज याद आने वाली है, कुछ ऐसी बातें जो आपने इस पर्सन को कही है जाने अनजाने में, चाहे वो अपने दिल से कही हो या you know बस जस्ट बोल दी हो, आप वो फील नहीं कर रहे थे लेकिन मे बी आपने बोल दिया कुछ ऐसा जो इस पर्सन को हर्ट कर गया, या मे बी वाइस वर्सा कुछ उन्होंने आपको बोल दिया था लेकिन कुछ बोला गया है, ओके, कुछ एक्सचेंज ऑफ बिटर वर्ड्स हुए हैं और ऐसा कुछ बोला गया है ना जो शायद आप दोनों ने एक दूसरे से एक्सपेक्ट नहीं किया था। ओके, या तो उन्होंने आपको कुछ ऐसा कहा जो आपने कभी एक्सपेक्ट नहीं किया था और आपको वो चीज़ बहुत हर्ट कर गई, या तो उन आपने कुछ कहा और वो चीज़ उन्हें बहुत हर्ट कर गई। तो या तो आपने या तो उन्होंने, ठीक है, और वो चीज़ उन्हें कोई डिसीजन लेने से रोकेगी। ओके, जैसे होता है ना कि हम, हमें लगता है कि हमें उससे बात कर लेनी चाहिए, लेकिन हमें उसकी कोई कही हुई बहुत ही बुरी हर्टफुल बात याद आ जाती है और फिर हम रुक जाते हैं, या मे बी हम फिर डिसाइड नहीं कर पाते कि हमें उसके, उससे बात करनी चाहिए या नहीं। कुछ ऐसा मुझे होते हुए दिख रहा है यहाँ पे। ओके, और उस बात को सोचकर बहुत ज़्यादा गुस्सा आएगा आपके पार्टनर को, क्लियरली वो सोच नहीं पाएंगे। एक जजमेंट जो होता है ना कि इंसान कुछ डिसाइज-, डिसीजन लेना चाह रहा है या कुछ जजमेंट लेना करना चाह रहा है, लेकिन वो हो नहीं पा रहा, कुछ ऐसा मुझे यहाँ पे दिख रहा है। ओके, सो या <clears throat> और सिर्फ गुस्सा ही नहीं आएगा इस पर्सन को, वो सोच सोच के, अ, बहुत दुख होगा। और अगर इस पर्सन ने कुछ ऐसा बोला था आपको जिससे कि आप हर्ट हुए हो, तो इवन मुझे लगता है कि ये पर्सन अगर नेक्स्ट टू डेज़ में आपसे बात करते हैं, रीच आउट करते हैं, या आप बात करते हो उनसे, तो वो बहुत संभल के बात करेंगे। स्पेशली अगर उन्होंने किसी बात को बोलकर हर्ट किया था आपको, they will be very cautious कि मैं क्या बोल रहा हूँ, मैं क्यों बोल रहा हूँ, मुझे क्या नहीं बोलना है। सो ये एक एनर्जी मुझे यहाँ पे क्लियरली दिख रही है। Okay, they will be very very very, uh, careful कि मैं क्या बोल रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि वो आपको दुख नहीं देना चाहते। ओके, और अगर आपने कुछ बोल दिया था तो इस पर्सन को फिर भी डर के बात करेंगे, क्योंकि वो आपसे एक्सपेक्ट ही नहीं करते कि आप उन्हें कुछ ऐसा बोल दो फिर से, ठीक है। <clears throat> देखिए, मुझे यहाँ पे जो फील हो रहा है ना, आप में से काफ़ी लोगों के पार्टनर्स ने ना कुछ बोले बिना भी you know अचानक गायब हो गए आपकी लाइफ से, ठीक है। घोस्ट कर देना जिसे कहते हैं, डिसअपियर हो गए आपकी ज़िंदगी से, एकदम चले गए, कुछ बोला नहीं, कुछ बताया नहीं, कुछ समझाया नहीं, कुछ पूछा नहीं एंड गायब, ठीक है। ऐसे भी कुछ लोग हैं यहाँ पे। ओके, तो यहाँ पे दो तरीके के लोग दिख रहे हैं, एक वो लोग जिनसे, जिनके बीच बहुत बहस हुई है या बहुत हर्टफुल बातें हुई है, और दूसरे ग्रुप ऑफ पीपल ऐसे हैं जिनके पार्टनर तो गायब ही हो गए उनके ज़िंदगी से, ठीक है, एकदम ओम भट्ट स्वाहा हो गए, ठीक है। <clears throat> एंड इस पर्सन को स्पेशली अगर ये पर्सन थे जिन्होंने ऐसे डिसीजन लेके अचानक से ही वो गायब हो गए अपने मर्ज़ी से और आपको दुख दिया, आपको रुलाया, आपको इग्नोर किया, तो उन्हें ही वो पेन फील होगा, उन्हें भी वो पेन फील होगा कि मैंने जिस तरह से सामने वाले को दुख दिया, मुझे भी वो पीड़ा हो रही है या मुझे भी वो पेन हो रहा है। ओके, वो उस बारे में बहुत सोचेंगे, बहुत मिस करेंगे आपको, ठीक है। उसके पहले के जो दिन थे ना, आपके पहले के दिन जो दिन थे, जब ये पर्सन आपकी लाइफ से गए, उसके पहले के दिन को ये पर्सन मुझ मिस करते हुए काफ़ी ज़्यादा दिख रहे हैं, ओके। <clears throat> उन्हें इच्छा होगी कि काश वो दिन वापस आ जाए, काश मैंने वो डिसीजन ना लिया होता, काश मैंने वो गलती ना की होती, मैं भागा नहीं होता उससे दूर, ठीक है। मुझे कुछ लोग ऐसे भी दिख रहे हैं यहाँ पे, कुछ गिने चुने ही लोग हैं, मतलब अगर दस हज़ार लोग देख रहे हैं ना, उसमें से दस बारह लोग ही ऐसे, स्पेशली औरतें हैं यहाँ पे ऐसी जो प्रेग्नेंट है, you know your, आप ये रीडिंग अपने हस्बैंड के लिए देख रहे हो और प्रेगनेंसी के टाइम पे इस पर्सन ने आपको छोड़ा है, ओके। तो कुछ लड़कियाँ, कुछ औरतें ऐसी भी हैं यहाँ पे, ओके। एंड आई थिंक आपके पार्टनर को ना, स्पेशली अगर प्रेगनेंसी के टाइम पे इन्होंने आपका साथ छोड़ा है, ये पर्सन लिटरली अपने आप को कोसते हुए दिख रहे हैं कि ये मैंने क्या किया, मैंने ऐसे वक्त पे मेरे पार्टनर का हाथ छोड़ा जहाँ पे उसे मेरी सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी हर तरीके से, ओके। आ, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी से वो भागे हैं, उस चीज़ का उन्हें बहुत गिला, यू नो, अफसोस होगा कि ये मैंने क्या कर दिया, ठीक है। <clears throat> देखिए, आप लोगों के बीच में आग लगाने वाले, इन्फ्लुएंस करने वाले काफ़ी लोग हैं, ओके, थे पास्ट में। मुझे अभी तो ऐसा कुछ एनर्जी नहीं दिख रहा है इतना, लेकिन हाँ थर्ड पार्टीज़ है यहाँ पे। और थर्ड पार्टी मुझे कोई रोमांटिक से ज़्यादा, हाँ रोमांटिक भी है, लेकिन कुछ लोगों के लिए मुझे लगता है कि बाहर के लोग हैं जिन्होंने इन्फ्लुएंस किया आपके पार्टनर को, ठीक है, गलत राय दी या गलत डिसीजंस लेने पे मजबूर किया, ठीक है। <clears throat> एंड मुझे लगता है आपके पार्टनर ने ऐसे लोगों से अपना रास्ता अलग कर लिया है, अपने आप को डिटैच कर लिया है। एंड मुझे काफ़ी लोगों के लिए लगता है नेक्स्ट टू डेज़ में there is going to be a new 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 brand start, एक फ्रेश शुरुआत रिश्ते की, ठीक है। मतलब पास्ट की सारी बातों पे मिट्टी पाके एक न्यू बिगनिंग, ओके, एक स्टार्ट ओवर जिसे कहते हैं ना कि एक नई शुरुआत, यू लो शुरुआत से शुरुआत करते हैं, ऐसी एनर्जी मुझे यहाँ पे लग रही है, ओके, कि चलो एक मौका तो देते हैं। ऐसा भी आपके पर्सन आपसे कह सकते हैं कि चलो let's give it another chance, एक नई डायरेक्शन में जाके देखते हैं, एक नई शुरुआत करके देखते हैं, कुछ नया करके देखते हैं। <clears throat> स्टक फील कर सकते हैं ये पर्सन नेक्स्ट टू डेज़ काफ़ी स्टक फील करेंगे। इन्हें लगेगा कि जैसे ये अपने खुद के दुश्मन बन गए हैं, इन्होंने अपने आप को ही रोक लिया है, इन्होंने अपने आप की और आपकी, खुद की और आपकी दोनों की लाइफ को होल्ड पे डाल दिया है, you know स्टैक पे डाल दिया है, ऐसा इस पर्सन को फील होने वाला है। बट ये हर ट्रैप से, हर मुश्किल से मुझे निकलते निकल कर आपकी तरफ आने का डिसीजन लेकर आपकी तरफ आते हुए भी दिख रहे हैं for a lot of you.
मुझे लगता है कि काफ़ी लोगों के लिए आप में से वो वक्त आ चुका है जहाँ पे उनका डिसीजन हो चुका है, you know it's just कि वो अब एक्शन लेंगे आपकी तरफ, वही एक टाइम बचा है, you know countdown शुरू हो चुका है आपके रीयूनियन का। ओके, सो या बहुत लोगों के लिए ये खुशखबरी है कि time down, you know countdown शुरू हो चुका है and time is up. Okay, आपको और वेट करना नहीं पड़ेगा। सेम पैटर्न जो पास्ट में रिपीट होते थे वैसे रिपीट नहीं होने वाले हैं। टोटल एक न्यू बिगनिंग और आपको इस पर्सन का एक नया रूप देखने मिलेगा। You know कुछ लोग तो मुझे यहाँ पे नेक्स्ट टू डेज़ में मिरर करते हुए दिख रहे हैं, आप दोनों की सेम फीलिंग्स होगी। ओके, जैसा आप महसूस करोगे वैसे ही आपके पार्टनर फील करना शुरू कर देंगे आउट ऑफ नोवेयर, और जैसे आपके पार्टनर के इमोशंस है आप भी एग्जैक्टली वैसा ही महसूस करने लगोगे, ठीक है। और ये चीज़ आपको बड़ी अजीब लग सकती है, ये, ये चीज़ आपको you know it might make you feel as if ये क्या हो रहा है। तो जैसे कि होता है ना मिररिंग ऑफ इमेजेस में क्या होता, फीलिंग्स में क्या होता है कि अगर आपके पर्सन वहाँ पे दुखी है ना तो आपको भी अचानक से दुखी होना फील हो आप कर लोगे। तो इसलिए मैं बोलती हूँ जब स्पेशली जो लोग मिरर करते हैं ना फीलिंग्स को, तो आपको कॉन्शियसली हैप्पी रहना है, कॉन्शियसली रिश्ते के बारे में पॉजिटिव सोचना है, वही फिर आपके पार्टनर मिरर करने लगते हैं। ओके, काफ़ी कुछ रियलाइज़ कर रहे हैं आपके पार्टनर, बहुत कुछ, इस रिश्ते की गहराई को, आपके प्यार को, आपकी इम्पोर्टेंस को, लोग कैसे हैं, किस तरह से लोगों ने ख़राब करके रखा है रिश्ते को, कितना इन्होंने लोगों को इन्वॉल्व होने दिया है इस कनेक्शन में, वो सारी चीज़ें ये person you know they are going to understand. Okay, और इस पर्सन को ये भी रियलाइज़ होगा कि मैंने you know मैंने कितनी गलत चीज़ों को होल्ड करके रखा था इस कनेक्शन में, जिसके चलते हमारा रिश्ता स्टक रहा। ओके, चाहे फिर वो थर्ड पार्टी हो या इनके अंदर की कुछ नेगेटिविटी हो, काफ़ी चीज़ें ऐसी थी ना जिसको ये पर्सन छोड़ नहीं पा रहे थे और जिसके वजह से आपको एक स्टेबल रिश्ता नहीं दे पा रहे थे। And I think they are going to work on it, they are going to understand it. Okay, इन्होंने अपने प्राइड के चलते भी काफ़ी गलत डिसीजंस लिए हैं, मतलब स्वान you know अपने ईगो के चलते बहुत ज़्यादा खुद पे गर्व होना, बहुत ज़्यादा ईगो में होना, जिसके देखिए इंसान में जब ईगो आ जाता है ना तो वो इतना स्टबर्न हो जाता है कि उसे कुछ भी सही नहीं समझ में आता, गलत डिसीजंस लेता है, गलत लोगों के साथ रहता है, गलत लोगों की सुनता है, गलत चीज़ें समझता है। ओके, और वो अपने ईगो को सबसे पहले तो मुझे लगता है इन्होंने जैसे विसर्जित कर दिया है, ईगो को इन्होंने टाटा बाय बाय कर दिया है। मुझे लगता है कि नेक्स्ट टू डेज़ में जो भी लोग अपने पार्टनर से डील करोगे, आपके पार्टनर डेफिनेटली अपना ईगो छोड़ चुके हैं। अगर ईगो इश्यूज़ थे इट्स ओवर, ठीक है, ख़त्म है। मुझे नहीं लगता वो ईगो इश्यूज़ अभी मुझे फिर से नहीं दिख रहे आप दोनों के कनेक्शन में। ओके, सच्ची फीलिंग्स मुझे लगता है ये पर्सन अब कन्फेस करेंगे। ना तो ये अपनी फीलिंग्स छुपाने वाले हैं, ना तो ये अपनी सच्चाई छुपाने वाले हैं, कुछ भी नहीं। आप इनके रियल सेल्फ को देखोगे, रियल सेल्फ को आ, जान पाओगे। ओके, मैं दूसरा कैंडल लेती हूँ क्योंकि मेरी रीडिंग अभी तक ख़त्म नहीं हुई है, मुझे लगता है और एनर्जी आना बाकी है। <clears throat> देखिए, ये पर्सन चाहते हैं कि पास्ट को पास्ट में छोड़ के एक नया मौका आप उन्हें दो, ठीक है। ये आपसे एक सेकेंड चांस मांग सकते हैं, ये कह सकते हैं कि मेरी गलतियों को माफ़ कर दो, सबसे गलतियाँ होते हैं, मुझसे हो गई, छोड़ दो, माफ़ कर दो, लेट्स मूव अहेड। ओके, तो या they want to let go of the past and move forward with you. चाहे उनकी गलती हुई हो, चाहे आपकी गलती हुई हो, वो नहीं चाहते कि पास्ट को फ्यूचर में ले आए, ठीक है। सो वो आपसे एक, एक और मौका मांग सकते हैं। देखिए, मुझे लगता है कि इस पर्सन को ये रियलाइज़ होने वाला है कि गलत लोगों के पीछे भागे हैं, गलत सिचुएशन को चुना है, गलत डिसीजंस लिए हैं। अभी मुझे इलेवन वन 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 दिखा स्क्रीन पे, तो गलत लोगों को इन्होंने हमेशा आपके ऊपर चुना, गलत डिसीजंस लिए, गलत सोचा, गलत किया, ठीक है। So everything they did, said, thought was wrong, okay. और ये रियलाइज़ होना अपने आप में एक बड़ी बात है, क्योंकि इंसान जब ये समझ जाता है ना कि तूने गलत डिसीजंस लिए, तूने गलत सोचा, तूने सामने वाले के साथ गलत किया, तो वहाँ पे ही आधी जंग जीत गई है आपके प्यार ने, ठीक है, आपके रिश्ते ने। क्योंकि ये रियलाइज़ होना है आप अपने आप में बड़ी बात है, और ये रियलाइज़ आपके पर्सन कर रहे हैं, ओके। उनको ये भी रियलाइज़ होगा किस तरह से उन्होंने वॉक अवे किया, किस तरह से इन्होंने आपको छोड़ दिया, you know, cold shoulder, they gave you cold shoulder. जैसे मैंने बोला ना, कुछ लोगों को तो इन्होंने घोस्ट कर दिया, और घोस्ट करना मुझे लगता है सबसे बुरी बात है। किसी को ऐसे ही छोड़ के विदाउट बोले समझाए कुछ क्लैरिफिकेशन दिए आप छोड़ रहे हो, कितना सामने वाले को कैसा फील हो रहा होगा, राइट। सो ऐसा ही मुझे कुछ यहाँ पे होते हुए दिख रहा है कि इस पर्सन ने डेफिनेटली आपको अचानक से ड्रॉप करके कहीं और चले गए, okay, and which was so ये चीज़ समझना भी बहुत बड़ी बात है कि सामने वाले को मैंने ड्रॉप करके, उसे इतने सपने दिखा के, उससे इतना प्यार जता के मैंने you know दूसरे किसी ऐसे सिचुएशन को, ऐसे पर्सन को चेज़ किया जो you know out of scope था, जो शायद रियल भी नहीं था। सो ये सारी चीज़ें समझ रही है आपके पार्टनर को in the next two days, okay.
देखिए डर भी रहे हैं, इनको लगता है कि आप इन्हें मौका नहीं देना चाहते या आप इनके साथ अब डील नहीं करना चाहते। एक अननोन फियर है इनके अंदर, एक डर है, ओके, आपके रिजेक्शन का। ये पर्सन पता है कैसे है, ये खुद आपके साथ बुरे से बुरा कर देते हैं और तब नहीं सोचते कि क्या सही है क्या गलत है। और जब आप इनके साथ थोड़ा भी इनको इग्नोर भी कर दो ना तो ये इनको लग जाती है, इनको कुछ बोल दो तो इनको लग जाती है। बट ये खुद नहीं सोचते कि इन्होंने कितना बद से बदतर किया आपके साथ, और वो भी उस रिश्ते में जहाँ पे आप इनके सोलमेट हो या आप इनके ट्विन फ्लेम हो। मुझे काफ़ी लोग आज की रीडिंग जो देख रहे हो ना, जो अट्रैक्ट हुए हो इस रीडिंग की तरफ आए हो, इस रीडिंग को क्लिक किया है, you are in a divine connection, okay. और ऐसे रिश्ते को छोड़ना इज़ you know पागलपन ही कह सकते हो इसको, राइट। मुझे लगता है ये कुछ ऐसे लोगों को अपने लाइफ से अब हटा रहे हैं जो इस रिश्ते के लिए ख़तरा है किसी भी तरह से, ठीक है। अ, जो कि मुझे लगता है बहुत पहले इन्हें को इनको कर देना चाहिए था, बट ठीक है, देर से ही सही, सही डिसीजन लेना सही टाइम पे ज़रूरी है, ओके। अ, जो लोग आप दोनों के बीच में झगड़ा कराते हैं, इन, इनको इन्फ्लुएंस करते हैं, इनके दिमाग में सौ चीज़ें भरते हैं ना, मुझे लगता है कि ऐसे लोगों को जिनके साथ, जिनके वजह से भी रिश्ते को ख़तरा है और जिनके साथ भी इनका एक टॉक्सिक रिलेशनशिप है, उन सबसे ये रिश्ता फाइनली ब्रेकअप करने वाले हैं, ओके, या मे बी कर चुके हैं। They want to come close to you, they want to be passionate with you. ये आपके साथ में कंप्लीट रिलेशनशिप चाहते हैं जहाँ पे सब है, दोस्ती है, प्यार है, you know passion है, दीवानगी है, ऑब्सेशन है, everything, okay. They want to experience that with you. Her cheese experience करना चाहते हैं। सेक्सुअल फीलिंग्स या फिर सेक्सुअल फैंटेसीज इस पर्सन की आपको लेकर बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, ओके। पता नहीं क्यों लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि आप दोनों का रिलेशनशिप ठीक होने के लिए ना एक दिन भी काफ़ी है। If this person comes clean, अगर ये अपने आप को सही तरीके से आपके सामने एक्सप्रेस करते हैं, अपनी गलतियाँ मानते हैं, तो मुझे लगता है एक दिन भी काफ़ी है आप सब, आप दोनों के बीच में चीज़ों को ठीक करने के लिए, ओके। लेकिन पता नहीं क्यों इन्हें ऐसा लगता है they are not sure about you. वो अब सब कुछ श्योर है लेकिन they are not sure कि आप क्या चाहते हो। मे बी उन्हें आपसे मिक्स सिग्नल्स मिल रहे हैं या उन्हें समझ नहीं आ रहा है कि एग्जैक्टली आप क्या चाहते हो, आप क्या फील कर रहे हो, right. They are very confused about you. आप क्या चाहते हो इसके बारे में कन्फ्यूजन है इनको। ओ my God, इनके अंदर आपको लेकर बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन है, लाइक फिजिकल अट्रैक्शन, मतलब इतनी ज़्यादा है जिसकी हद है, ठीक है। ऑब्सेस्ड है ये person, they want to be close to you twenty four seven. ये आपको अपनी एकदम you know they feel as if जैसे शिव शक्ति की एनर्जी होती है ना, बड़ी इंटेंस एनर्जी है इनकी, इनकी फीलिंग्स बहुत इंटेंस है एंड वो आप, आपको अपने, अपने, अपना हिस्सा मानते हैं, okay. They feel you both are one, right.
मुझे लगता है इनके अंदर जो एक यिन एनर्जी है ना, वो कहीं ना कहीं चार्ज अप हो रही है, बैलेंस हो रही है, जिसके चलते एक डिवाइन यू नो इनके अंदर एक फेमिनाइन एनर्जी बैलेंस हो रही है, जिसके चलते ये प्यार, कन अफेक्शन, केयर करना, ये सारी चीज़ें फील कर पा रहे हैं। सेंशुअलिटी, ओके, लस्ट बहुत कर रहा है आपके ऊपर ये पर्सन, ठीक है। मुझे लगता है जब साथ नहीं होते हो, they think about you, they समझ जाओ अभी, मतलब ये आपको सोच के बहुत लस्ट करते हैं, ओके। मुझे पता है एक फ़नी सी बात फील हो रही है कि मैं बोलूँ, इस पर्सन की ना बैटरी डेड हो रही है आपके बिना, मतलब अगर मजाकिया तौर पे कहा जाए ना, तो उनकी बैटरी लो हो रही है और जैसे डेड होने पे आई है। So they feel so withdrawn and so emotional and so low without you, lonely lonely feel कर रहे हैं आपके बिना। सीक्रेटली आपको नज़र रखते हैं, सीक्रेटली प्यार करते हैं, सीक्रेटली सब कुछ चल रहा है और लॉयल भी है। अगर पहले ये लॉयल नहीं थे ना, now they want to be loyal to you, ठीक है। मुझे लगता है कि अब आपके साथ ना होते हुए भी ये अपनी लॉयल्टी निभा रहे हैं। That is what I see है। इनके लाइफ में अभी कोई नहीं है, they don't want anyone. So yeah that was it. I hope कि रीडिंग आपको पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करिएगा। सुबह मैंने करंट फीलिंग्स अपडेट डाला है, अगर आपको देखनी है तो आप जाके देख सकते हो, लिंक मैं पहले कमेंट में दे दूँगी। एंड हाँ, हैप्पी जन्माष्टमी सबको। कल ही विश कर देना चाहिए था लेकिन आज भी है, तो हैप्पी जन्माष्टमी आप सबको, ईच वन ऑफ यू। या सी यू नेक्स्ट वीडियो।